हुआ है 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 लास्ट वीडियो लेक्चर करना हो किसमें ज्यादा विरियेबिलिटी या किसमें ज्यादा कंसिस्टनसी है तो हम सीवी का यूज करेंगे वह वराइटी देखी अब एक नई वराइटी पर आते हैं जिसको बोलते हैं रैक्टिफिकेशन मतलब आपने मीन और एस्टी निकाला होगा और कुछ अब्जर्वेशन रॉंग होगे जो आपने ले दिये थे उसके लिए करेक् देखेंगे तो पता चल जाएगा लुक अब्जर्वेशन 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 देखेंगे तो पता चल जाएगा और उसके बाद है what is correct value of coefficient of variation तो चलिए पूरे प्रेशन को ज्यान से समझ लेते हैं पहले हम यह data summary लिख लेते हैं जो भी information हमारे पास है उसको पहले हम यहां summarize लिखेंगे एक तो है incorrect x mark और 200 items का mean जो है जो wrong incorrect है वो 16 है और incorrect standard deviation 20 है for how many observations you can say 200 observations के लिए इसके साथ साथ बोला गया है की wrong observations काल से है तो by mistake at the time of calculation two items were wrongly taken excuse me wrong observations जो है वो है 3 and 67 और correct observation जो है वो है 13 and 70 तो पूरा question देखके पहले आपको यह पता चल जाएगा उसको सब्सक्राइब करेंगे तो working में पहला working होगा incorrect sigma x और वो है n into x bar n का मतलब है 200 और x bar का मतलब है 16 200 इंटू 16 तो इसका answer होगा 12,000 यह incorrect sigma x है उतना ही नहीं मुझे इंकरेक्ट sigma x square भी जाए तो कि इस बीन को करेंगे करना है standard deviation को भी correct करना है और incorrect sigma x square का मतलब है n into x square plus x bar square अब प्रॉक्राइब की सरी यह तो कहीं कर formula है यह हमने देखी नहीं है ठीक है अब यह formula accept करके चलते फिल्म में इसको detail में अब इसको भी accept करें तो n क्या है n है 200 s square standard deviation जो रॉंग standard deviation है वो 20 लेकिन square value नहीं सीथा लिखूंगा तो वह हो जाएका 400 और x bar square यहां तक किसी को कोई confusion नहीं होना चाहिए यह तो इंकरेक्ट है लेकिन रिजल्ट का मतला होता है इंकरेक्ट रिजल्ट माइनस रॉंग observation प्लस करेक्ट observation पहले में लिखा कुँगा incorrect result percent corrected रिजल्ट में corrected sigma x incorrect sigma x तें 12,000 रॉंग observation तो हो माइनस करेक्ट तो इसका मतलब 3 और 67 माइनस होगा और 13 और 17 प्लस होगे तो इसका जो रिजल्ट मनेगा ठीक है वो क्या है तो 12,000 माइनस 3 माइनस 67 प्लस 13 प्लस 17 कैल्पुलेटर का फ्लॉपर यूज करें फिगर आये कि 11960 11960 और अब करेक्टे सिग्मा एक स्क्वेर की बात करें तो इनकरेक्ट सिग्मा एक स्क्वेर जो है वो है एक लेंग अच्छा रॉंग अब्जर्वेशन लेकिन ध्याल रखेंगा कि यह अब्जर्वेशन का समेशन नहीं है अब्जर्वेशन के स्क्वेर का समेशन है तो रॉंग अब्जर्वेशन जो 3 है उसका स्क्वेर यह तो नहीं तो हमें यहां अब्जर्वेशन की स्क्वेर वाइनस प्लस करने है तो मै डारेक ने लिखूगा 3 का स्क्वेर माइनस 9 और 67 का स्क्वेर होगे कैल्कुलेट कर लो 67 का स्क्वेर 4489 यह माइनस होगे 13 स्क्वेर 169 17 स्क्वेर 289 प्लस होगे यह सब प्लस माइनस करने से बिगर होगे यह 795 960 तो यह हुआ और करेक्टेर सिग्मा एक्स और करेक्टेर सिग्मा एक्स वेर लेकिन इसके बाद जो हमारी रिक्वाइर्मेंट है वो क्या है वहाँ पर आजाने है अब रिक्वाइर्मेंट है रिक्वाइर्मेंट में पहली रिक्वाइर्मेंट है और दो करेक्टेर एक्स बार का मत्रव होगा करेक्टेर सीग्मा एक्स अपॉन एक्स एक्स तो और जुद्ध करेंगे लेगे दो करेक्ट अपज़वेशन हम उसको रिप्लेज भी कर रहे है तो तो टोटल नपर अबसेशन टूहने निलेगा वो कभी इस जब नहीं हो रहा है यहां तो यह टीवाइट पाइट नहीं करेंगे सो वन वन नाइन सिक जिरो डीवाइट वाइट निख टूहन तो इसकी वेलियो आने वाली है 59.8 करेक्टेड एक्सट करेक्टे इस कि रहें कि अब करेक्टेड डियेशन के लिए गुजे झीद इस सिघ्मा एक्स-कॉरल थे माइनस स्टिग्मा 960 divided by 200 और उसके बाद सिग्मा एक्स 11960 divided by 200 और उसका स्वेड यहाँ पर एक step additionally calculate करना पड़ेगा तो वो figure मैंने दे लेते हैं 795960 795960 divided by 200 तो एक figure आएगा 3979.8 3979.8 माइनस करना पड़ेगा 11960 divided by 200 और उसका भी square value तो तो 3576.04 अब यह दोनों का difference और उसका square root करेंगे तो 3979.8 में से अपने को minus करना है 3576.04 और जो figure आएगा फिर उसका square हो तो यह figure गो रहा है 20.09 यह corrective S है हाँ यह equation थोड़ा extended है corrected CV भी नहीं करना है तो उसके लिए मुझे जो दोनों corrected value है S on X bar उसी को S upon X bar यह को अंडेड करके काम कर सके तो यह correct at X bar कितना है तो वो है 20.09 डिवाइड बाइ 59.8 multiplied by 100 तो वो value हो रही है 33.61 33.61 और सा तो बहुती simple सा टास्क है क्या करना है जोई तो incorrect X bar और incorrect standard deviation और number of observations wrong observation बन से करें यह सब देटा समझे में पेले equation में से दिखना हूँ उसके बाद दो वर्किंग करते होगे incorrect sigma X N into X bar incorrect sigma X bar N into S square plus X bar square सब यही problem में यह कैसे आया वो मैं भी बता रहा हूँ पहले इसको continue from the situation तो वो value सबस्टिट करो तो incorrect sigma X पर देगा incorrect दोनों result पर से मुझे correct result निकाल रहे है तो wrong observation minus करना पड़ेगा जब आप wrong observation minus plus कर लो तो ध्यान रखना है कि sigma X square में observation का minus plus नहीं करना है तो observation की square value को minus plus करना है और उसके बाद आपका दोने रिजर्ट करेक्टर मिलेंगे उनका use करके correct mean और correct standard deviation निकाल सकते हो अभी correct CV पूछे तो ओभी आप solve कर सकते हो सिर्फ एक point बज़ दया और वो कौन सा है तो वो है कि सरी ये figure ये sigma X square का ये मतलब कैसे हो जैसे sigma X तो पता n into X निकिन ये कैसे होगा तो वो मैं यहाँ पर आपको explain कर रहा हूं ध्यान से देखिए आपको बालू में S का मतलब है under root of sigma X square upon n minus sigma X upon n the whole square अब मान दीजिये कि S का square करेंगे तो square रोग रिम हो जाएगा तो ये बनेगा क्या sigma X square upon n और sigma X upon n the whole square अच्छा कोई ऐसा के बोल सकता है कि सर ये sigma X square upon n लेकिन sigma X upon n अल्टी पेटी तो X bar ही है तो प्योंकि X bar का भी square बोल्स obvious है अब ये minus X bar square होए opposite side देजाओं तो ये हो जाएगा S square plus X bar square और उसका मतलब है sigma X square upon n और ये n को में यहाँ multiply करूं तो n into S square plus X bar square जो बंदा है sigma X square तो ये रहा और ये आप इसकुल match कर सकता हो कि sigma X square का मतलब यही है आप देखरो n into S square plus X bar square तो ये आपके सिर्फ reference के लिए ये explain कर दिया आपको directly यही याद रखे काम करना है लेकि वो कैसे filter mind हुआ है कि आपके लिए reference रहेगा एक काम कीजिए ठीक है ये पूरे question का तो आप screenshot ले लीजिए और इसके बेज पर जो question आप हो ओमवर पे है वो screen पर दिये हुए उस हिसाब साब ओमवर कर लेजिएगा और मैं ये session यहाँ पर तो भरता हूँ thank you very much